तो हेलो दोस्तों, आज के साइटेक न्यूज़ में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे जीव के बारे में जिसके अंग अगर टूट जाते हैं तो वापस आ जाते हैं कुछ ही समय में, कुछ ही क्षणों में। और ये कोई फेक खबर नहीं है, यानी कि कोई फेक न्यूज़ नहीं है। नेचर मैगजीन यानी कि नेचर पत्रिका ने इस खबर को अपनी मैगजीन में प्रकाशित किया था और ये बिल्कुल सच न्यूज़ है, आप इसे जाकर वहां पर पढ़ भी सकते हैं। तो वैज्ञानिकों की नज़र जो है आजकल एक ऐसे जीव पर है जिसके बारे में यह कहा जाता है कि वो मरकर फिर से पैदा हो सकता है। छिपकली जैसा दिखने वाला यह जीव अपने ही अंगों के नष्ट हो जाने के बाद उन्हें दोबारा उगाने की असाधारण ताकत के लिए जाना जाता है। और इतना ही नहीं, अगर गलती से या किसी भी वजह से कोई अंग अगर नहीं है इसका, तो हफ्ते भर में उसी जगह पर, उसी जिस जगह से उसका वो अंग बिखरा था या टूटा था, हड्डी, नस और मांस के साथ उस अंग को यह उगा लेता है। तो इस जीव का नाम है मैक्सिकन axolotl और इस जीव को मैक्सिको की झीलों में पाया जाता है। इस जीव के ये अजीबो गरीब कारनामे देखने के बाद वैज्ञानिक पूरे तरीके से इस पर शोध कर रहे हैं और यह जानने की कोशिश कर रहे हैं कि ये किस प्रकार करता है और किस प्रकार अपने टूटे अंगों को उगा लेता है। इससे मदद मिलने वाली है वैज्ञानिकों को बहुत सारी चीज़ों में, जिस वजह से इंसान को भी शायद अपने टूटे हुए अंग या उनके अंग जिनके पास नहीं है वो शायद वापस उगा सकें या किसी भी टेक्नोलॉजी से या किसी भी शोध से उन लोगों के अंग वापस लेकर आ सके। अब वैज्ञानिकों का कहना यह है कि अगर axolotl को अपनी रीढ़ की हड्डी में भी कोई चोट लगती है तो इस जीव के अंदर इतनी क्षमता है कि वो उस टूटी हुई हड्डी को भी दोबारा जोड़ सकता है और कोई भी घाव का निशान वहां पर नहीं रहता है। अब ये इतनी ही बड़ी बात है कि जितनी बड़ी बात कभी थी कि कोई साइंटिस्ट या कोई एस्ट्रोनॉट चांद पर जा सकता है। हालांकि वजह यह भी है कि इसकी जो प्रजनन स्थिति है वो बहुत ही कम है, लेकिन आसानी से यह प्रजनन कर सकता है, वैज्ञानिकों का कहना है ये। इस जीव पर एक जो खतरा है सबसे बड़ा, वो खतरा यह भी है कि इनकी जो मात्रा है यानी कि इनकी जो क्वांटिटीज़ है वो बहुत कम है और इसके विलुप्त होने का खतरा भी है। और यही वजह है कि साइंटिस्ट यानी कि वैज्ञानिक जो है वो चाह रहे हैं कि इसके प्रजनन की कोई आसान सी तरीके ढूंढ कर इसकी जो मात्रा है वो बढ़ाई जा सके। और अब तक की जो सबसे बड़ी खोज रही है इस axolotl को लेकर वो यह रही है कि वैज्ञानिकों ने यानी कि अंतर्राष्ट्रीय टीम ने मिलकर खोज निकाला है कि इस जीव में मनुष्य से भी बड़ा जीन समूह जीनोम पाया गया है और इस जीव में तकरीबन बत्तीस हजार मिलियन डी एन ए की बेस जोड़ियां हैं जो मनुष्य से तकरीबन दस या बारह गुना ज्यादा है। तो वियना के research institute of molecular and pathology की एक डॉक्टर है जिनका नाम है एली तनाका, जो कि अपनी प्रयोगशाला में axolotl को लेकर इनकी संख्या को बढ़ाने में काम कर रही हैं और उनकी कोशिकाओं की पहचान कर चुके जो अंग जिस वजह से वो उग रहे हैं या पुनर्जन्म हो रहा है या जो ये प्रक्रिया है वो किस प्रकार हो रही है, इस पर भी अभी वो शोध कर रहे हैं। लेकिन इस पुनर्जन्म की प्रक्रिया का जो विस्तार है इसे करते हुए काफ़ी टाइम बीत चुका है और जो एम्फीबियन जीव हैं जिनके जीनोम से जुड़े जानकारियों की ज़रूरत होती है, इस जीव की जीनोम की जो संख्या है वो तकरीबन बत्तीस हज़ार मिलियन जोड़ी होने की वजह भी अभी तक संभव नहीं हो पाया है कि कौन सी ऐसी वजह है जिस वजह से यह जो जीव है अपने अंगों को वापस उगा पाता है। तो यार आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। नए आए हैं तो सब्सक्राइब करें और उस बेल बटन को ज़रूर दबाएं ताकि सारी नोटिफिकेशन आपके पास जल्दी से जल्दी आ सके।